Hello friends, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में GIC lecturer sociology practice set number 39 को सॉल्व करेंगे। ये practice set बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ practice set को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के practice set में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज के हमारे practice set नंबर 39 के क्वेश्चन नंबर वन को। आज हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, परिवर्तन का कौन सा प्रतिरूप या सुझाव देता है कि परिवर्तन संघर्ष और समाधान के माध्यम से होता है? ऑप्शन नंबर ए है उद्विकास, ऑप्शन नंबर बी है द्वंद्वात्मक, ऑप्शन नंबर सी चक्रीय और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रगतिशील। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि द्वंद्वात्मक। अंग्रेजी के शब्द डायलेक्टिक का साधारण अर्थ वाद विवाद या तर्क वितर्क जो है करना है। प्राचीन काल में विद्वानों द्वारा यह विश्वास किया जाता था कि चिंतन की प्रक्रिया में विरोधों अथवा विपरीत मतों का प्रकट होना सत्य तक पहुंचने का एक संकेत है। परिवर्तन का द्वंद्वात्मक प्रतिरूप या सुझाव देता है कि परिवर्तन संघर्ष और समाधान के माध्यम से होता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा सेकंड क्वेश्चन है, तकनीकी में तीव्र वृद्धि तथा सामाजिक संस्थाओं और परंपरागत विश्वासों में धीमे परिवर्तन के सामंजस्य विभेद को कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए सांस्कृतिक विलंबना, ऑप्शन नंबर बी सांस्कृतिक विसरण, ऑप्शन नंबर सी सांस्कृतिक नव प्रवर्तन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी सांस्कृतिक आत्मसातकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सांस्कृतिक विलंबना। इस अवधारणा का प्रयोग सर्वप्रथम आगबर ने सन 1922 में, कब? सन 1922 में प्रकाशित अपनी बहुप्रसिद्ध पुस्तक सोशल चेंज में किया है। आगबर ने संस्कृत के दो पक्षों की चर्चा की है, भौतिक तथा अभौतिक संस्कृति। इन दोनों संस्कृत संस्कृतियों के बीच उत्पन्न इस पिछड़न की स्थिति को ही आगबर ने सांस्कृतिक विलंबना या सांस्कृतिक पिछड़न के नाम से जो है इंगित किया है। भौतिक संस्कृति के अंतर्गत हजारों वस्तुएं आती हैं, जैसे वायुयान, रेल, पंखा, घड़ी, बर्तन, फर्नीचर, वस्त्र, पुस्तकें आदि। और जबकि जो है अभौतिक में धर्म, कला, दर्शन और विज्ञान, विश्वास, साहित्य आदि आते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कोट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे सूची नंबर वन दिया गया है और ये हमारा सूची नंबर दो है, हमें इनका आपस में मिलान करना है। तो आइए मिलान करते हैं। पहला दिया गया हमारा विकास। विकास का संबंध किससे है? तो विकास का संबंध है स्तरों में परिवर्तन से। दूसरा दिया गया है प्रगति। प्रगति का संबंध किससे है? प्रगति का संबंध है मात्रात्मक परिवर्तन से।
तीसरा दिया गया है क्रांति, क्रांति का संबंध है संरचनात्मक परिवर्तन से। और चौथा दिया गया है रूपांतरण, रूपांतरण का संबंध है गुणात्मक परिवर्तन से। एक बार फिर से देख लेते हैं, विकास का संबंध स्तरों में परिवर्तन से है, प्रगति का संबंध मात्रात्मक परिवर्तन से है, क्रांति का संबंध संरचनात्मक परिवर्तन से है और चौथा है रूपांतरण, रूपांतरण का जो संबंध है यह गुणात्मक परिवर्तन से है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया जिसके लिए व्यक्तियों के सकारात्मक मूल्य होते हैं उन्हें कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए है वैश्वीकरण, ऑप्शन नंबर बी शहरीकरण, ऑप्शन नंबर सी विकास और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी आर्थिक समृद्धि। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि विकास। विकास सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया होती है जिसके लिए व्यक्तियों के सकारात्मक मूल्य होते हैं। विकास द्वारा एक देश के अधिकाधिक नागरिक उच्च भौतिक रहन सहन के स्तर, स्वस्थ एवं दीर्घ जीवन प्राप्त करने के साथ साथ अधिकाधिक मात्रा में शिक्षित होने का प्रयास करते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन के निम्नलिखित विश्लेषकों में से किसने किरायाजीवी और सट्टेबाज पदों का प्रयोग किया है? ऑप्शन नंबर ए, ए दिया गया है T Veblen, option number B Karl Marx, option number C V Pareto और लास्ट है option number D A J Toynbee. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बी पैरेटो। इटली निवासी विल्फ्रेड पैरेटो मूल रूप में एक इंजीनियर थे जो बाद में अर्थशास्त्री और समाजशास्त्री बन गए। उन्होंने जो है सामाजिक परिवर्तन के लिए किरायाजीवी और सट्टेबाजी पदों का प्रयोग किया था। सट्टेबाजी वर्ग के लोगों की आय जो होती है यह अनिश्चित होती है, कभी-कभी कम या ज़्यादा भी होती है। इस वर्ग के लोग जो है अपनी बुद्धि के द्वारा जो है धन कमाते हैं। इसके विपरीत किरायाजीवी वर्ग की जो आय होती है ये निश्चित होती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो के PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड किए गए अभी तक जितने भी practice set हैं उन सभी के PDF अवेलेबल हैं, जिसे आप वहाँ से जो है डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों के लिए रेगुलर इवनिंग में 10 पीएम पे GIC लेक्चरर का फुल लेंथ का जो है मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाया जा रहा है। तो यदि आप जो है मॉक टेस्ट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को तुरंत ही ज्वाइन कर लें, जिससे आप लोग जो है रेगुलर कंडक्ट होने वाले मॉक टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकेंगे। मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री में है, उसका आप लोगों से कोई भी कॉस्ट नहीं लिया जाता है। तो इस वजह से आप लोग जो है मॉक टेस्ट में बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया है। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पे सूची नंबर वन दिया गया और ये हमारा सूची नंबर दो है। सूची नंबर वन में परिवर्तन का सिद्धांत दिया गया है और सूची नंबर दो में उनके लेखक का नाम दिया गया, यानी कि कौन से लेखक ने कौन से सिद्धांत को दिया है, इन्हीं का हमें आपस में मिलान करना है। तो आइए मिलान करते हैं। पहला दिया गया हमारा चक्रीय सिद्धांत। चक्रीय सिद्धांत का संबंध किससे है? तो चक्रीय सिद्धांत का संबंध है ए टाइनमी से। किससे है? ए टाइनमी से है। दूसरा है रैखिक उद्विकासवादी सिद्धांत। रैखिक उद्विकासवादी सिद्धांत का संबंध है अगस्त काम्टे से। किससे? अगस्त काम्टे से। तीसरा दिया गया है द्वंद्वात्मक सिद्धांत। द्वंद्वात्मक सिद्धांत का संबंध है कार्ल मार्क्स एवं डेरेनडार्फ से। किससे? कार्ल मार्क्स एवं डेरेनडार्फ से। और चौथा दिया गया है प्रकार्यात्मक। प्रकार्यात्मक सिद्धांत का संबंध है के डेविस एवं डब्ल्यू ई मूरे से। यानी कि चक्रीय सिद्धांत का जो संबंध है, यानी कि उसके जो लेखक हैं वे ए टानवी हैं। रैखिक उद्विकासी सिद्धांत के लेखक अगस्त काम्टे हैं। द्वंद्वात्मक सिद्धांत के लेखक कार्ल मार्क्स एवं डेरेनडार्फ हैं और प्रकार्यात्मक सिद्धांत के लेखक के डेविस व डब्ल्यू ए मूरे हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, समाज के अधिकांश सदस्यों के ध्यान दिए बिना कुछ सामाजिक परिवर्तन होता है, इसे क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए दिया गया प्रत्यक्ष परिवर्तन, ऑप्शन नंबर बी है प्रच्छन्न परिवर्तन, ऑप्शन नंबर सी सापेक्ष परिवर्तन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी निरपेक्ष परिवर्तन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रच्छन्न परिवर्तन। समाज के अधिकांश सदस्यों के ध्यान दिए बिना कुछ सामाजिक परिवर्तन होता है जो, जो तो इसे जो है प्रच्छन्न परिवर्तन कहते हैं। प्रच्छन्न परिवर्तन की अवधारणा पी ए सोरोकिन ने प्रतिपादित किया है। इससे आशा है कि परिवर्तन जो है यह मानसिकता बदलने पर भी कभी-कभी हो सकता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन से सही मेल नहीं है? इनमें से कौन सा जो दिया गया यह सही मेल नहीं है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया टी पार्सन्स का परिवर्तनीय प्रतिमान से, ऑप्शन नंबर बी दिया गया वी मालिनोवस्की का उद्विकासिकता से, ऑप्शन नंबर सी एम एन श्रीनिवास का प्रबल जांच से और चौथा दिया गया आर के मर्टन का मध्यम रेंज सिद्धांत से। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यह जो उद्विकासी सिद्धांत है, उद्विकास का जो सिद्धांत है यह बी मैलिनोवस्की ने नहीं दिया। तो किसने दिया है? यानी कि उद्विकास का जो सिद्धांत है यह हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया है। किसने दिया है? हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया, यानी कि उद्विकास का सिद्धांत हर्बर्ट स्पेंसर ने प्रतिपादित किया है। परिवर्तन की प्र, जो प्रक्रिया होती है उद्विकास के नाम से जानी जाती है, जिसमें जो है प्रत्येक परिवर्ती अवस्था का पूर्ववर्ती अवस्था से आवश्यक संबंध होता है तथा जिसमें जो है वृद्धि, विकास और निरंतरता को तीनों घटनाएं जो है सम्मिलित होती हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, उद्विकासीय प्रक्रिया किस प्रकार से होती है? ऑप्शन नंबर ए है सभी प्रकार के सामाजिक परिवर्तनों के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी है समाज में अमूल परिवर्तन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी सामान्यता से विशिष्टता की ओर जाने वाला परिवर्तन और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी एक निश्चित दिशा में समाज के परिवर्तन के द्वारा। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उद्विकासीय प्रक्रिया सामान्यता से विशिष्टता की ओर जाने वाला परिवर्तन है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, पहले को कथन ए से तथा दूसरे को उसके कारण आर से दर्शाया गया। कथन ए कह रहा है कि समाजशास्त्री सामाजिक गतिशीलता का अध्ययन करने में रुचि नहीं रखते हैं और इसका कारण दिया गया कि सामाजिक गतिशीलता की दर का वर्ण निर्माण पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ सकता है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित कूटों में से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कथन ए गलत है परंतु इसका जो कारण आर दिया गया है यह हमारा सही है। यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि सामाजिक गतिशीलता समाजशास्त्र के मुख्य अध्ययन वस्तुओं में से एक है। स्वयं अगस्त काम्टे ने समाजशास्त्र को दो शाखाओं यानी कि सामाजिक स्थिति और सामाजिक गतिकी की चर्चा जो है की है। सामाजिक गतिशीलता ही सामाजिक परिवर्तन का मुख्य कारण है, क्योंकि यहाँ से परिवर्तन की शुरुआत होती है और वर्गों की गतिशीलता में वृद्धि होती है। अतः कथन ए जो है यह हमारा गलत है और कारण आर जो है यह सही है। आज हमारा अगला प्रश्न है, टाइनबी के अनुसार समस्त सामाजिक परिवर्तनों का कारण कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए सभ्यता, option number B fashion, option number C आध्यात्मिक अंतःप्रेरणा और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी प्रौद्योगिकी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सभ्यता। आधुनिक समय में आर्नल्ड जे टॉयनबी एक जो है विख्यात अंग्रेज दार्शनिक ने भी विश्व सभ्यता के इतिहास का चक्रीय सिद्धांत प्रतिपादित किया है। उनके अनुसार सभ्यता तीन अवस्थाओं यानी कि यौवन, प्रौढ़ता एवं पतन से होकर जो है गुजर रही है। टॉयनबी का विचार था कि हमारी सभ्यता यद्यप वह अंतिम पतन की अवस्था में है जिसे मरने से बचाया जा सकता है। उनका कहना है कि रचनात्मक अल्पसंख्यक अपने को जो है रोगी सभ्यता से दूर रख सकते हैं और ईश्वर प्रदत्त शक्तियों से ज्ञान एवं जो है शक्ति प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, एक परिवार में पितामह मोची हैं। पिता शहर की एक प्राथमिक पाठशाला में पढ़ाते थे तथा अब पुत्र एक बहुउद्देशीय कारपोरेशन में एक इंजीनियर है। यह एक उदाहरण है। यह किसका उदाहरण है? ऑप्शन नंबर ए है सांस्कृतिक गतिशीलता का, ऑप्शन नंबर बी है अंतर पीढ़ी गतिशीलता का, ऑप्शन नंबर सी क्षैतिजी गतिशीलता का और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी अंतर पीढ़ी परक गतिशीलता का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि अंतर पीढ़ी परक गतिशीलता का।
यह जो उदाहरण दिया गया है यह अंतर पीढ़ी परक गतिशीलता का उदाहरण है। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी की सामाजिक परिस्थिति में होने वाला उदग्र परिवर्तन अंतर पीढ़ीगत गतिशीलता का जो है कहलाता है। तथा जो है अंतर पीढ़ी अंतः पीढ़ीगत गतिशीलता में व्यक्ति के वर्तमान व्यवसाय या पद स्थिति का तुलना उसके गत यानी कि पुराने व्यवसाय या पद स्थिति से जो है की जाती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन के उत्थान एवं पतन सिद्धांत को अन्य प्रकार से डॉट डॉट के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए है मायुलर सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी रेखीय सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी चक्रीय सिद्धांत और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी क्रम विकासवादी सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि चक्रीय सिद्धांत। सामाजिक परिवर्तन के उत्थान एवं पतन सिद्धांत को अन्य प्रकार से चक्रीय सिद्धांत के रूप में जाना जाता है। सोरोकिन उतार चढ़ाव के सिद्धांत के रूप में जाने जाते हैं। इनके अनुसार जो है परिवर्तन सांस्कृतिक दशाओं के बीच उतार चढ़ाव है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, प्रत्याशित समाजीकरण डॉट डॉट को जन्म देता है। किसको जन्म देता है? ऑप्शन नंबर ए है संघर्ष को, ऑप्शन नंबर बी व्यक्तित्व का विघटन, ऑप्शन नंबर सी मानदंडहीनता और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी ऊर्ध्वगामी सामाजिक गतिशीलता। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ऊर्ध्वगामी सामाजिक गतिशीलता। प्रत्याशित समाजीकरण ऊर्ध्वगामी ऊर्ध्वगामी सामाजिक गतिशीलता को जन्म देता है। भविष्य में जो स्थिति आने वाली है उसके लिए पहले से अभ्यास या तैयारी करना या उन व्यवहारों को सीखना ही प्रत्याशित समाजीकरण है। उदाहरण, एक व्यक्ति यदि एक व्यक्ति पति, पिता, अफसर आदि बनने से पूर्व ही उनसे संबंधित व्यवहारों को सीखता है तो वह पूर्वाभ्यासी यानी कि प्रत्याशी समाजीकरण की स्थिति में है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन के कारकों में सम्मिलित हैं। पहला दिया गया विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, दूसरा दिया गया विचार और सिद्धांत, तीसरा दिया गया संस्कृति और शिक्षा और चौथा दिया गया है विकास और प्रगति। क्वेश्चन कह रहा है कि सही मेल सही मेल को कोड के अनुसार रखें। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा option number D. Kingsley Davis के अनुसार, किसके अनुसार? किंग्सले डेविस के अनुसार सामाजिक परिवर्तन से मेरा मतलब मतलब उनका मतलब यह है कि उन परिवर्तनों से है जो समाज के संगठित ढांचे में जो है होते हैं, अर्थात समाज की संरचना और उनके प्रकार्यों में होने वाले परिवर्तन से ही है। जो है प्रश्न में जो विकल्प दिए गए हैं ये सभी जो है कारक सामाजिक परिवर्तनों के कारणों में जो है सम्मिलित है, यानी कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी, विचार और सिद्धांत, संस्कृत और शिक्षा और लास्ट विकास और प्रगति, ये चारों ही जो है, ये चारों ही जो दिए गए हैं, ये चारों जो है सामाजिक परिवर्तन के कारकों में जो है सम्मिलित हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, जब एक व्यवस्था के किसी एक भाग में परिवर्तन होता है तो दूसरे भागों में भी परिवर्तन स्वतः होने लगता है तथा इन परिवर्तनों को सामाजिक संरचना अपने में शामिल करते हुए एक नई व्यवस्था को जन्म देती है। इस प्रकार की मान्यता के आधार पर निम्न सिद्धांतों में से किस सिद्धांत द्वारा दर्शाया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए दिया गया है सामाजिक परिवर्तन का क्रांतिकारी सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक परिवर्तन का संघर्ष सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक परिवर्तन का संतुलन सिद्धांत और लास्ट दिया गया है ऑप्शन नंबर डी सामाजिक परिवर्तन का नव विकासवादी सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सामाजिक परिवर्तन का संतुलन सिद्धांत। जब एक व्यवस्था के किसी एक भाग में परिवर्तन होता है तो दूसरे भागों में भी परिवर्तन स्वतः होने लगता है, तब तथा इन परिवर्तनों को सामाजिक संरचना अपने में शामिल करते हुए एक नई व्यवस्था को जन्म देती है। यह मान्यता सामाजिक परिवर्तन का संतुलन सिद्धांत द्वारा जो है दर्शाया गया है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स, आपसे एक इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी कि अभी तो पॉसिबल नहीं है कि आप 120 प्लस practice set को सॉल्व कर पाएँ, क्योंकि एग्ज़ाम में एग्ज़ाम का जो डेट है वो आपके एकदम पास आ चुका है। बट फिर भी अगर पास पॉसिबल हो सके तो आप लोग एग्ज़ाम से पहले पहले हमारे चैनल पे प्रोवाइड किए गए जो UP PGT sociology का practice set है उसका जो प्लेलिस्ट वो अवेलेबल है चैनल पे, आप उसे जितना ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कर पाएँ आप उसे सॉल्व करें। इससे आपको जो है GIC के एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मिल सकेगी। और आप लोगों से एक गुजारिश है कि आप लोग जो है एग्ज़ाम को ड्रॉप मत करिएगा। एक रिक्वेस्ट है हमारी तरफ से कि आप लोग जितने लोग हैं, जितने भी लोग practice set को सॉल्व कर रहे हैं प्रॉपर, वो लोग जो है एग्ज़ाम को ड्रॉप मत करिएगा, क्योंकि हम कमेंट रीड कर रहे हैं, बहुत सारे कमेंट्स ऐसे आ रहे हैं जो एग्ज़ाम को ड्रॉप कर रहे हैं। इससे मतलब कि एक प्रकार से हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। सेंटर मुझे पता है कि बहुत दूर है, एक छोर से दूसरे छोर छोर जो है सेंटर भेज दिया गया है। ये आयोग ने बहुत ही गलत किया है, बट इसमें अभी हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। हम लोगों ने एक विज्ञप्ति दी है बट उसका कोई असर देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो आप लोग कोशिश करें कि आप लोग एग्ज़ाम दें। वैसे आप लोगों के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी के रूप में भी इसे ले सकते हैं कि एग्ज़ाम बहुत से स्टूडेंट ड्रॉप कर रहे हैं, बट आप लोग ड्रॉ जो है एग्ज़ाम को ड्रॉप ना करें, आप लोग एग्ज़ाम दें। इससे आप लोगों का जो एग्ज़ाम में सिलेक्शन के चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो है बढ़ गए हैं। तो आप लोग कोशिश करें कि आप लोग एग्ज़ाम दें, आप लोग निश्चित ही जो है सफलता पाएंगे। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। आज हमारा अगला प्रश्न है, व्यवसायों, मान सम्मान, जाति, श्रेणी एवं शक्ति में हुए परिवर्तन के संबंध में सामाजिक पदवी में हुए परिवर्तन को क्या कहेंगे? ऑप्शन नंबर ए सामाजिक परिवर्तन, ऑप्शन नंबर बी सामाजिक गतिशीलता, ऑप्शन नंबर सी क्रांति और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी पुनर्निर्माण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सामाजिक गतिशीलता। सामाजिक गतिशीलता व्यवसायों, मान सम्मान, जाति, श्रेणी एवं शक्ति में हुए परिवर्तन के संबंध में सामाजिक पदवी में हुए परिवर्तन को कहते हैं, जिसके माध्यम से समाज का अनुरक्षण बन जो है बना रहता है। अगर समाज में गतिशीलता ना हो तो समाज का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। इसी वजह से इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा यह होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी।
आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से जाति व्यवस्था में सामाजिक गतिशीलता को कौन सा सही ढंग से दर्शाता है? तो कौन सा सही ढंग से दर्शाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऊर्ध्वगामी सामूहिक ऊर्ध्वगामी सामूहिक सामाजिक गतिशीलता का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण हम भारतीय जाति व्यवस्था में देख सकते हैं। कई बार जो है मध्यम वर्ग की जातियां जाति व्यवस्था में ऊंचा उठने का प्रयास करती हैं। श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण की प्रक्रिया द्वारा जातियों की ऊर्ध्वगामी गतिशीलता को जो है व्यक्त किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जाति व्यवस्था में जाति समूह को ऊर्ध्वमुखी गतिशीलता संभव है। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने दक्षिण एशियाई समाजों के ऊर्ध्वमुखी और अधोमुखी गतिशीलता के लिए छह दशाएं बताई हैं? Option number A T V Bottomore, option number C K Davis, option number C R Benedict और लास्ट है option number D G Myrdal. Friends, यह क्वेश्चन आप लोगों से जो है पिछले प्रैक्टिस में पूछा गया था, जिसका मैक्सिमम लोगों ने सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जी मिर्डाल। गुन्नार मिर्डल ने जो है बहुत ही चर्चित पुस्तक एशियन ड्रामा का लेखन जो है कार्य किया था। उन्होंने जो है दक्षिण एशियाई समाजों के ऊर्ध्वमुखी और अधोमुखी गतिशीलता के लिए छह दशाओं का उल्लेख किया था। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा विचार सामाजिक परिवर्तन का सबसे प्राचीन विचार है? ऑप्शन नंबर ए चक्रीय, ऑप्शन नंबर बी रैखिक, ऑप्शन नंबर सी उद्विकासवादी और लास्ट है ऑप्शन नंबर डी द्वंद्वात्मक। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे practice set के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और साथ ही साथ फ्रेंड, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि GIC के जस्ट यानी कि GIC एग्जाम के जस्ट अगले दिन से आप लोगों के लिए UGC NET JRF की preparation हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों के लिए करवाई जाएगी। तो आप लोग यदि UGC NET JRF की preparation कर रहे हैं या उनका फॉर्म जो है आपने अप्लाई किया है तो आप लोग जो है हमारे द्वारा प्रोवाइड किए गए जितने भी practice set होंगे नेट जेआरएफ के उनको सॉल्व करिएगा, जिससे आपको एग्जाम में काफ़ी जो है प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।